आप सब लोग मैं उमीद करती हूं कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आज मैं आप लोग के साथ अंडे वाली सेवियों की रसी भी शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ही फटा-फट बन जाती हैं तो चलें जी हम इसके इंग् कोटी ग्राम सेविया लेनी है मैंने 70-70 ग्राम के टू पैकेट्स लिये दे इसके बाद आपने हाफ केजी मिल्क लेना है वन कप शुगर लेनी है हाफ कप अपने देसी घी लेना है आप और यूज कर सकते हैं इसके इलावा अपने तीन इलाइचिया लेनी है उनको बीच मे नी थी वो भी हम इसमें शामल कर देंगे और इन इलाइचियों को हम फ्राइच कर लेंगे इस ओईल में अब हम इसके अंदर सेविया आइड कर देंगे और इन सेवियों को हम इसमें फ्राइच कर लेंगे यह थोड़ा सा अपना कलर चेंज कर लेंगे यह आपको नजर आए अब हम इसके अंदर हाफ कप पानी भी शामिल कर देंगे और अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम इसके अंदर वन कप जो शुकर हमने ली थी वो इसमे शामिल कर देंगे और इन तमाम चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ये देखें इसको बॉयल आना शुरू हो गया है अब हम इसके अंदर जो दो अंडे हमने लिये थे हैं उनको अच्छी तरह से बीट कर लेंगे और वो अंडे हम इसमें शामिल कर देंगे अब हम इसके अंडे शामिल कर दिये तो अब आप इसको अच्छी तरह से हिला लें ताकि अन्डों का जो कच्छा बन हो रहा है और दूद भी ड्राइ ब्राइब हो जाए अब हम इसको 2 मिनिट के लिए कवर कर देंगे ताकि थोड़ा सा दूद जो है वह ड्राइब जाए और और यह देखे जब आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर रहे होंगे तो जब ऐसी स्टेज आ जाए कि आप सेवियों को मिक्स करें और नीचे जो आपको पैंड की जमीन नजर आ रही है ना जब आपको वह सर्फिस नजर आने लग जाए तो इसका मदब आपकी सेविया रेडी हो चुकी है पहले हम एक्स कर रहे तो यह चिपक रही थी नीचे सर्फिस के साथ और अब यह नहीं चिपक रही अब यह असानी से जो है वह मिक्स हो रही है इसका मतलब आपकी सेवियों ड़न हो चुकी है अब मैं इसको डिशाउट कर लूँगी और यह हमारी मज्यदार सी जटपट सी अंडे वली जेवियां बिल्कुल रेडी हो चुकी है और जैसा कि आपने देखा बहुत ही असानी से और फटा फट बन गई है उमीद करती हूं कि आपको यह रसीपी बसंद आई होगी आप लोग इस जैसी भी को जरूर ट्राय कीजेगा और मुझे बताएगा क कि आपको रसीपी कैसी लगी है हम इंशालला अगली रसीपी के साथ मिलेंगे तब तक आप लोग अपना खयाल रखिएगा और मुझे अपनी दौा में याद रखिएगा अला हाफिज